नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो बीए बीएससी बीकॉम के जो छात्र हैं उनका एक जो कंपलसरी सब्जेक्ट बन गया है, ठीक है, करिकुलर सब्जेक्ट, जिसका नाम है food nutrition and hygiene. इसका पेपर बीए बीएससी बीकॉम के तीनों ईयर के छात्रों को देना होगा। उसके लिए कंपलसरी इसलिए है कि अगर आप लोग इसकी परीक्षा नहीं देंगे तो आप फेल माने जाएंगे कुल मिला के। तो इस सभी की जो परीक्षा है वो आने वाले दिनों में है। तो इसकी जो परीक्षा होगी वो ओएमआर शीट पे होने वाली है, यानी कि बहुविकल्पीय क्वेश्चन आएंगे जिसमें से आप लोगों को चार ऑप्शन होंगे, एक सिलेक्ट करना होता है और उसका राइट आंसर आप लोगों को बताना होता है। तो ये सभी यूनिवर्सिटियों में और सभी जो B A B S C B com के छात्र सभी की परीक्षाएं होंगी, या कुछ यूनिवर्सिटियों में होने वाली हैं, कल होने वाली हैं, कुछ यूनिवर्सिटी में आने वाले दिनों में होने वाली हैं। तो ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा, गारंटी के साथ कहता हूं आपको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिलेगी। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं जो कि आपके एग्जाम में भी देखने को मिलेंगे। तो एक रिक्वेस्ट करूंगा कि बा-, बस आप लोग हमारा सपोर्ट करिए, वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा, ताकि मेरे द्वारा जो नॉलेज प्रोवाइड किया जा रहा है आप सभी को, यानी कि जो मैं आप लोगों को क्वेश्चन प्रोवाइड कर रहा हूँ पूरी तरह आपको समझ में आए और आप लोग को अच्छी तरह जानकारी मिले उसके बारे में, ठीक है। तो बिना देरी के वीडियो में स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताने, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन हैं इसमें, सौ क्वेश्चन होते हैं, बहुविकल्पीय क्वेश्चन सौ आते हैं आपके एग्जाम में, जिसमें से आप लोगों को सभी के क्वेश्चन का आंसर देना होता है, ठीक है। तो फिलहाल हम आपको बताने वाले हैं, देखिए आपके पास सीरीज है, क्वेश्चन बैंक भी होगी और आप लोगों के पास मैं आपको बता दूं इंटरनेट पे बहुत सारे क्वेश्चन होंगे, लेकिन उसमें से कौन से पढ़ के जाना है, कौन से इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो बने रहिएगा शुरू से लास्ट तक, आपको मदद मिलेगी पूरी, ठीक है। पहला क्वेश्चन इस वीडियो में मैंने रखा है कि निम्न में से कौन सा भोजन का मुख्य पौष्टिक तत्व है। क्वेश्चन बहुत है लेकिन इंपॉर्टेंट कौन है वो हम आपको बताएंगे, कौन से आपको पढ़ के जाना है। तो क्वेश्चन कह रहा है कि भोजन का मुख्य पौष्टिक तत्व है। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आने के बहुत सारे चांसेस हैं, तो इस क्वेश्चन को पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो इस ऑप्शन दिए जाएंगे, इसी तरह दिए जाएंगे, कार्बोहाइ ठीक है, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन, ये सभी। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि भोजन का जो मुख्य पौष्टिक तत्व है वो वसा, विटामिन, कार्बो, ठीक है, हाइड्रेट, ये सभी होते हैं। इसलिए यहाँ पर क्वेश्चन का राइट आंसर सभी सिलेक्ट किया गया है। तो इसलिए हम इस क्वेश्चन को बताएंगे कि ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग पढ़ के जाइएगा, ठीक है, इसका आंसर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि भोजन के लिए खाद्य वस्तुओं का चयन किन कारकों द्वारा प्रभावित होता है। ऑप्शन दे दिए गए हैं भौगोलिक क्षेत्र, विषय में उगने वाली वनस्पतियां, वातावरणीय कारक। इसमें जो ऑप्शन दिए गए हैं तो ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट नहीं, इसे आप लोग क्रॉस कर सकते हैं। मैं आपको छटा रहा हूँ क्वेश्चन कौन से आपके एग्जाम में आने की चांसेस ज़्यादा हैं, ठीक है, वो पढ़िएगा। इस क्वेश्चन को आप लोग इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है। पहला वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि ऐसा कोई भी पदार्थ, ठीक है, ऐसा कोई भी पदार्थ जो, ठीक है, से बना और जीव जगत द्वारा ग्रहण किया जाए सके उसे भोजन कहते हैं। तो इसमें जो रिक्त स्थान किया गया इसमें क्या भरा जाएगा? शर्करा, वसा, जल अथवा प्रोटीन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो इस सभी तो हो ही जाएगा, लेकिन इसमें बताया जा रहा है कि ऐसा कोई भी पदार्थ यानी कि वसा, शर्करा, जल तथा प्रोटीन से बना जीव जगत द्वारा ग्रहण किया जाता है उसे भोजन कहते हैं। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट तो नहीं कहेंगे लेकिन इंपॉर्टेंट कहेंगे, पढ़ लीजिएगा, एग्जाम में आने के चांसेस ज़्यादा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि आहार से तात्पर्य है, यानी आहार का क्या तात्पर्य है आप अपनी भाषा में बताइए। ऑप्शन मिल जाएगा जो शारीरिक वृद्धि एवं विकास में सहायक हो, दूसरा ऑप्शन है जो पचाया जा सके, सी नंबर है जो व्यक्ति खाता या पीता है, और डी नंबर ऑप्शन है ये सभी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं कहेंगे, इंपॉर्टेंट कहेंगे, पढ़ लीजिएगा। देखिए आपके एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो आप लोग सभी सिलेक्ट करिएगा। मैं आपको एक ट्रिक बता दे रहा हूँ कि एग्जाम में जब आपका क्वेश्चन का आंसर ना पता हो तब आप क्या करें। ज़्यादातर जब आपका जब ये पेपर होगा food nutrition एंड hygiene वाला, तो आप लोग क्या करिएगा ना, जिसमें लिखा रहेगा ये सभी, इनमें से सभी, उपरोक्त में से सभी, डी नंबर ऑप्शन वही वाला सिलेक्ट कर दीजिएगा। 90% गारंटी आपको इसी तरह का क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें से जो राइट आंसर होगा वो ये सभी या उपरोक्त में से सभी यही होंगी। एक आइडिया है, और सब्जेक्ट के लिए मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन इस food nutrition एंड hygiene पोषक तत्व वाला जो सब्जेक्ट है, ठीक है, फूड भोजन के लेकर, इसमें ये ट्रिक काम करेगी, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि पोषक तत्व को मुख्य रूप से कितने समूह में विभाजित किया जा सकता है? दो में, चार में, नौ में, छः में। तो ये भी क्वेश्चन इतना मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आप लोग पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि वेट लिफ्टर के आहार में सबसे अधिक मात्रा किसकी होनी चाहिए? ये क्वेश्चन भी क्रॉस कर दीजिए, इंपॉर्टेंट नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य का आहार निर्धारित होता है खाद्य उत्पादन द्वारा, समाज द्वारा, प्रकृति द्वारा, ये सभी। ये क्वेश्चन भी आप लोग पढ़ लीजिएगा, टॉप लेवल का है, ठीक है, टिक कर दे रहे हैं, सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि आवश्यक मात्रा एवं पोषक तत्वों के अनुपात के दृष्टिकोण से संतुलित आहार होता है। ऑप्शन दिया गया स्पष्ट एवं अनिश्चित, बी नंबर है सबके लिए विभिन्न, डी नंबर है सापेक्ष तथा भिन्न भिन्न, और डी नंबर है भारतवासियों के लिए एक समान। तो क्वेश्चन ये आप लोग रॉन्ग कर दीजिए, एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा, चांसेस ज़्यादा नहीं है। अगला क्वेश्चन जो है वो टॉप लेवल का है, एग्जाम में हंड्रेड परसेंट चांसेस आने के लिए, क्योंकि क्वेश्चन कह रहा है कि संतुलित आहार ग्रहण करने से क्या होता है। प्रतिरोधक क्षमता का विकास होता है, आवश्यक ऊर्जा प्राप्त होती है, भूख शांत हो जाती है, ये सभी। तो संतुलित आहार ग्रहण करने से ये सभी चीज़ें होती हैं जो कि आपको यहाँ पर मैंने पॉइंट वाइज करके एबीसी में बताया, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, वीडियो को स्किप जरा से मत करिएगा वरना आप लोग बाद में पछताएंगे, कहेंगे कि यही सोचेंगे कि अगर पढ़ लिया होता तो आज अच्छे नंबर मिलते एग्जाम में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि आहार की आवश्यकता होती है, कभी-कभी होती है, शारीरिक में कमजोरी आ जाने पर, नियमित तथा निरंतर रूप से, या फिर शारीरिक श्रम करने के पश्चात।
तो आहार की आवश्यकता आप सभी नॉर्मल क्वेश्चन है, फिलहाल एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा, आप लोग इसे क्रॉस ही कर दीजिएगा, ठीक है। अगला है कि संतुलित आहार में आवश्यक मात्रा में विद्यमान होते हैं, ये क्वेश्चन टॉप लेवल का है, याद कर लीजिएगा, टॉप लेवल का है, इसको सिलेक्ट कर रहे हैं हम। खनिज लवण तथा विटामिन, बी नंबर है वसा तथा हाइब्रो, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट, डी सी नंबर है प्रोटीन और डी नंबर इनमें से सभी। तो ये क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, इनमें से सभी, जो कि संतुलित आहार में जो आवश्यक, ठीक है, आवश्यक मात्रा में विद्यमान होते हैं वो सभी होते हैं, जो कि मैंने एक दो तीन बताया आप लोगों को, ठीक है। चलिए हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कौन सा है कि मनुष्य के आहार के, ठीक है, मनुष्य के आहार का निर्धारण होता है धार्मिक निर्देशों द्वारा, पारिवारिक परंपराओं तथा व्यक्तिगत रुचि द्वारा, और सी नंबर आपको ऑप्शन मिल जाएगा भोज्य पदार्थ की क्षेत्रीय उपलब्धता द्वारा, इनमें से सभी। तो ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसे हम क्रॉस कर देंगे पहली बात, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि ठंडी जलवायु में आहार को संतुलित बनाए रखने के लिए, संतुलित बनाए रखने के लिए इनमें से किसकी आवश्यकता होती है। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम में आने के चांसेस हैं, तो इसको आप लोग रट लीजिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन ओके, लिखा है कि निर्माणक आहार की अधिक मात्रा से, ऊर्जादायक तत्वों से अधिक मात्रा से, वृद्धिकारक की अधिक मात्रा से, रुचि आहार की मात्रा से, तो यह आप लोग इसका राइट आंसर हो जाएगा ऊर्जादायक तत्वों की अधिक मात्रा से, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अधिक क्रियाशील व्यक्ति के आहार में निम्न में से किसकी मात्रा अधिक होती है, क्रॉस कर दीजिए, आपके एग्जाम में नहीं आएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किसी अवस्था में स्त्रियों को संतुलित आहार में वृद्धि का अनिवार्य माना जाता है। वृद्धावस्था में ये क्वेश्चन टॉप लेवल का आपका एग्जाम में आएगा, ये देख लीजिएगा, चांसेस बहुत है इस क्वेश्चन के आने का। राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा कि गर्भावस्था तथा ठीक है, स्तनपान करने की अवस्था में, ठीक है, याद रखिएगा, निम्न में से किस अवस्था में स्त्रियों को संतुलित आहार में वृद्धि का अनिवार्य माना जाता है, ये माना जाता है डी नंबर ऑप्शन में, यानी कि गर्भावस्था में जब होती है या फिर स्तन का, ठीक है, पान होता है, ठीक है, स्तनपान करने की अवस्था में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के चांसेस हैं, क्योंकि लोगों को जागरूक कर, करने के लिए क्वेश्चन जरूर दिया जाएगा एग्जाम में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि पोषक तत्व मुख्य रूप से होते हैं, ये क्वेश्चन आप लोग क्रॉस कर दीजिए, एग्जाम में आने का ज़्यादा चांस नहीं है। अगला क्वेश्चन है पोषक तत्व शारीरिक एंजाइमों द्वारा विखंडित कर दिए जाते हैं, ये भी क्वेश्चन क्रॉस कर दीजिए, नहीं आने के चांस है ज़्यादा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा पोषण विज्ञान से घनिष्ठ रूप से संबंधित है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिएगा। चिकित्सा विज्ञान, जीव जीव रसायन विज्ञान, अर्थशास्त्र एवं मानव विज्ञान, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि ये सारे संबंधित है, इसलिए राइट आंसर ये सभी हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य को किस लिए उचित मात्रा में पोषण एवं आहार की आवश्यकता होती है, ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट पढ़ लीजिएगा। उत्तम स्वास्थ्य के लिए, शारीरिक वृद्धि के लिए, दैनिक क्रियाशीलता के लिए, इसलिए सभी क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए मेरी ट्रिक काम कर रही है कि नहीं, हंड्रेड परसेंट आपको मैं बता रहा हूँ कि ये ट्रिक काम करेगी जो मैं आपको बता रहा हूँ। जिस क्वेश्चन का राइट आंसर नहीं मालूम होगा उसे आप लोग ये सभी या उपरोक्त सभी या इनमें से सभी जो ऑप्शन दिया गया उस पर ही सिलेक्ट कर लीजिएगा।
अगला है कि विभिन्न पौष्टिक तत्वों का अध्ययन, उनके कार्य, भोज्य स्रोत तथा उनका मानव कल्याण पर प्रभाव ही नहीं पोषण कहलाता, उक्त विचार निम्न में से किसका? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मोस्ट नहीं कहेंगे, कभी कभी कभार पूछ लिया जाता है तो इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिएगा। एस मुदाम्बी एवं सामिलानी राव का है, या फिर डी एफ टर्नर का है, या फिर सी यूडकिन का है, या फिर सुधा नारायण का है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर आपको दिख ही रहा कि एस मुदाम, ठीक है, मुदाम्बी एवं सामिलिनी राव का है, इसलिए राइट आंसर आप लोग ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन ये है कि पोषण वह विज्ञान है जिसमें भोजन, पौष्टिक तत्व एवं उनमें उपस्थित अन्य पदार्थ, उनकी क्रियाएं एवं आपसी संतुलन का स्वास्थ्य एवं रोगी की स्थितियों में संबंध रखता है। ये क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, क्योंकि जो ज़्यादा दो से तीन लाइन में क्वेश्चन होते हैं वो ज़्यादातर एग्जाम में पूछे जाते हैं कि आप सोचेंगे कि क्वेश्चन तो छात्र पूरा पढ़ेगा नहीं, कंफ्यूज होकर आंसर गलत दे देगा, तो इसलिए जो तीन से चार लाइन में क्वेश्चन दिए जाते हैं वो एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा डी डब्ल्यू, ठीक है, रविसंस, ओके, सिलेक्ट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि वह भारत, सॉरी, वह भोजन जो केवल मनुष्य की भूख की ही शांत नहीं करता बल्कि भूख शांत करने के साथ साथ उसके शारीरिक, मानसिक, संवेगिक स्वास्थ्य को भी बनाए रखता है, उसे क्या कहते हैं? इंपॉर्टेंट, ये भी पढ़ लीजिएगा, वो है संतुलित आहार। तो ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा, ये सही, यानी कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, ओके। पढ़ क्या मैं सही आप लोगों को राइट आंसर बता ही दे रहा हूँ, आप लोग एक बार थोड़ा माइंड सेट करके क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे, बस काफ़ी सरलता मिलेगी आपको। अगला क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग पहले ही क्रॉस कर दीजिए। अगला है कि स्वास्थ्य जीवन का वह गुण जो व्यक्ति को अधिक सुखी ढंग से जीवित रख, रखने तथा सर्वोच्च रूप से सेवा करने को योग्य बनाता है, उसका कथन निम्न में से किसका? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पढ़ लीजिएगा, ठीक है, टिक कर दे रहे हैं हम। ये क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा डी, जो कथन है वो श्री जे एफ विलियम, ठीक है, विलियम्स का है, ठीक है, याद रखिएगा D number J F Williams का है ये कथन। पढ़ लीजिएगा दोबारा से वीडियो, आप लोग दोबारा से पढ़ लीजिएगा, ठीक है, ये याद रखिएगा, दोबारा वीडियो देख लीजिएगा एक बार और से, पूरे तरह समझ में आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि संतुलित भोजन मनुष्य को कैसा पोषण प्रदान करता है? ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में ज़्यादा चांस है जिसको आने के, तो पढ़ लीजिएगा। स्वास्थ्य उत्तम, ठीक है, सुपाच्य और इनमें से कोई नहीं। तो संतुलित भोजन मनुष्य को कैसा पोषण प्रदान करता है? वो उत्तम करता है, इसलिए राइट आंसर बी हो जाएगा, ओके। अगला है कि निम्न में से कौन सी पोषण की स्थितियां हैं? सुपोषण, कुपोषण, ए और बी दोनों इनमें से कोई नहीं, ये भी इंपॉर्टेंट लेवल का क्वेश्चन है, पढ़ सकते हैं इसको, ठीक है। तो निम्न में से जो पोषण की स्थितियां होती है वो सुपोषण और कुपोषण दोनों होती है, इसलिए सी पर यहाँ पर क्लिक कराया गया है। अगला क्वेश्चन है कि पोषक तत्वों को मुख्य रूप से कितने समूहों में विभाजित किया जा सकता है? नंबर आपको दे दिए गए तीन, चार, नौ, पाँच। ये कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन आप लोग पढ़ लीजिएगा, ऐसे तीन याद रखिएगा। पोषक तत्वों के मुख्य रूप से कितने समूहों में विभाजित किया गया है? तीन में, बस सिंपल सा है, ज़्यादा जाने की डिटेल में जरूरत ही नहीं। अगला क्वेश्चन है कि आहार में पोषक तत्व की आवश्यकता मात्रा के समावेश का सरल एवं व्यवहारिक उपाय है। रॉन्ग कर दीजिए, क्वेश्चन नहीं आने का चांस है ज़्यादा एग्जाम में, ठीक है। वहीं पर दो ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं और दो ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, तो आप लोग इसको क्रॉस ही कर दीजिएगा, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न में से कौन सी विशेषता उत्तम पोषित व्यक्ति की है?
ऑप्शन मिल जाएगा हष्ट पुष्ट शरीर, कम थकान, कर्मशीलता, ये सभी। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है, आप लोग क्रॉस कर दीजिएगा इसको भी। उत्तम पोषण कहलाता है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट उत्तम पोषण क्या कहलाता है, ठीक है, उपचारात्मक आहार को पोषण, ठीक है, पाथ्यापाथ्य सुपोषण, तो उत्तम पोषण कहलाता है सुपोषण, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है। आ, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सा पोषक तत्व शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता की वृद्धि में सहायक है? तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मोस्ट तो नहीं कहेंगे लेकिन इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन दे दिए गए हैं। तो विटामिन और प्रोटीन, खनिज लवण, ये सभी जो है शरीर के प्रतिरोधक क्षमता की वृद्धि के लिए होते हैं, इसलिए राइट आंसर ये हो जाएगा ये सभी। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किसे सुरक्षात्मक पोषक तत्व के रूप में जाना जाता है? विटामिन, खनिज लवण, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो आप लोग सेलेक्ट देख ही रहे हैं कि ए बी और दोनों हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है देखते हैं, लिखा है कि निम्न में से कौन सा पोषण को प्रभावित करने वाला बिंदु है? ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, क्रॉस कर लीजिएगा इसको, ठीक है। अगला भी क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है, इसको भी क्रॉस कर लीजिएगा, ये भी इतना इंपॉर्टेंट है, इसको भी क्रॉस कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा इसको। पर्याप्त नींद, स्वास्थ्य मनोरंजन, उचित पोषक, क्योंकि ये चीज़ जो है वो छात्रों को या फिर सबके हित में देखते हुए इस क्वेश्चन को रखा गया इसलिए गया है कि आप लोग पर्याप्त नींद भी लें, उचित पोषण भी लें, स्वास्थ्य मनोरंजन भी करें, तो ये सभी ज़रूरी होते हैं, इसलिए इनमें से क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ये सभी, ठीक है, क्लिक कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि आहार संयोजन से क्या अभिप्राय है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। परिवार की आवश्यकता के अनुसार भोजन, पोषण के सिद्धांतों के अनुसार भोजन। अगला है ऑप्शन इसमें हम देखते हैं, लिखा है कि परिवार की रुचि के अनुसार भोजन, उपयुक्तों में से सभी। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इसमें से उपयोग में से सभी, मैंने आपको बता दिया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा इसको भी दोबारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि आहार आयोजन के समय किस बात का ध्यान रखना चाहिए? मौसम का, पाक प्रणाली का, परिवार के सदस्य की रुचियों का, इंपॉर्टेंट है, इसको क्रॉस कर दीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि आहार नियोजन के लाभ है कि, ये भी क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्रॉस कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि आहार आयोजन को प्रभावित करने वाला प्रमुख तत्व है आयु, संप्रदाय, व्यवसाय, मान सम्मान। तो ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन पढ़ लीजिएगा। आहार भोजन, ठीक है, आहार आयोजन को प्रभावित करने वाला जो प्रमुख स्रोत है वो है आयु, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि आहार आयोजन को प्रभावित करने वाला तत्व नहीं है अध्ययन, इसको भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं, क्रॉस कर सकते हैं। रात्रि में भोजन, रात्रि के भोजन में लेना चाहिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हालांकि कई बार पूछा भी जा चुका है एग्जाम में, ठीक है। चाय, पापड़, समोसा उपयुक्त में से कोई नहीं। तो रात्रि के भोजन के बाद आप इसमें से पापड़, चाय, समोसा ले सकते हैं। फिलहाल जो क्वेश्चन का आंसर बता रहा हूँ मैं आपको सिलेक्ट करा रहा हूँ, लेकिन ये कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। तो देखिए आप लोगों को मालूम है कि रात्रि के भोजन के बाद आप लोग फ्रूट्स ले सकते हैं, जूस ले सकते हैं, ठीक है, ठीक है, और आप लोग कह सकते हैं कि मिल्क ले सकते हैं, लेकिन इसमें ऑप्शन दिया गया है तो उपरोक्त में से सभी आप लोग सेलेक्ट कर रहे हैं फिलहाल, तो कर लीजिएगा।
अगला क्वेश्चन है कि दोपहर के भोजन में लेना चाहिए सब्जी, चपाती, पकौड़े, अंडा, हलवा। तो इसमें से खास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि दोपहर के भोजन के समय सब्जी और चपाती लेनी चाहिए। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आने के चांसेस हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि परिवार के भोजन का स्तर निर्भर करता है भोजन के लिए पर्याप्त धन, प्राप्त धन, गृहिणी की पाक कला के पूर्ण ज्ञान पर। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आप लोग पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, मेरे हिसाब से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि उत्सव के लिए आहार भोजन के समय रखना चाहिए, तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा। मटर पनीर, दाल चावल, रोटी सब्जी, सूप। तो इसमें जो राइट आंसर आप सभी को मालूम है कि मटर पनीर हो जाएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। बहुत सारे छात्र तो सोच रहे होंगे कि सर बता रहे मटर पनीर है इसीलिए इसको सही करा रहे हैं, नहीं, वास्तव में सही है, राइट आंसर इसका यही होगा और ये इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि आहार आयोजन का उद्देश्य होता है या उद्देश्य क्या है, तो ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट नहीं, आप लोग इसे आप लोग क्रॉस कर सकते हैं। तो जो मैंने टॉप लेवल का क्वेश्चन बता रहा हूँ मैं वही इंपॉर्टेंट है। अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर।
है कि साधारण कार्य करने वाले एक व्यक्ति की लगभग कितनी कैलोरी की आवश्यकता होती है? ऑप्शन आपको दे दिए गए हैं पच्चीस सौ से तीन हज़ार और नेक्स्ट ऑप्शन है पैंतीस सौ से चार हज़ार और अगला ऑप्शन है कि एक हज़ार से दो हज़ार और डी नंबर है छत्तीस सौ से पाँच हज़ार। तो ये क्वेश्चन टॉप लेवल का एग्जाम में आने के बहुत सारा बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, तो पढ़ लीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसको हम टिक कर देंगे, ठीक है, आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है, पढ़ तो ले ही रहे हैं लेकिन दोबारा से फिर एक बार समझ लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि किस आहार को संपूर्ण कह सकते हैं? फल को, दूध को, मांस को, भोजन को। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आने का ज़्यादा चांस है। तो ऑप्शन इसका राइट आंसर आपको दिख ही रहा होगा कि किस आहार को संपूर्ण कह सकते हैं, तो वो दूध को आप लोग संपूर्ण आहार कह सकते हैं, क्योंकि इनमें सबसे ज़्यादा दूर में आप लोगों को मालूम है क्या पाया जाता है, और ये जो है वो संपूर्ण आहार का एक प्रकार है। ये क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछा जा सकता है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा दूध, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि संतुलित आहार क्या है। ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट तो नहीं कहेंगे लेकिन इंपॉर्टेंट लेवल का है, इसलिए इसको हम पढ़ लेते हैं। लिखा है कि जिसमें उचित खाद्य पदार्थ का समावेश हो, जिसमें सभी पोषक तत्व उचित मात्रा व अनुपात में हो। अगला है सुपाच्य आकर्षण व रुचिकर हो, ठीक है। अगला ऑप्शन उपयुक्त में से सभी, तो राइट आंसर ये हो जाएगा डी नंबर। फिलहाल इतना इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन आप लोग पढ़ सकते हैं, ठीक है। मेरे अकॉर्डिंग तो मैं क्रॉस कर दूंगा। अगला क्वेश्चन है कि वृद्धिकाल, ठीक है, वृद्धिकाल में भोजन में किन पोषक तत्वों का अधिक समावेश होना चाहिए? प्रोटीन में, कैलोरी में, खनिज लवण में, विटामिन में, उपरोक्त में से कभी में, उपरोक्त में से सभी में। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी आप लोग पढ़ लीजिएगा, ज़्यादा चांस है आपके एग्जाम में आने के क्वेश्चन के, ठीक है। अगला क्वेश्चन यानी कि राइट आंसर आप लोगों को मालूम हो गया प्रोटीन हो जाएगा, ठीक है। इसमें समावेश होना चाहिए प्रोटीन का, याद रखिएगा, टॉप लेवल का क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ये रक्त, ठीक है, रक्ताल्पता रोग किस खनिज लवण की कमी से होता है? याद रखिएगा लौह तत्व की कमी से होता है, याद रखिएगा लौह तत्व, ठीक है, तत्व की कमी से होता है। टॉप लेवल का ये भी क्वेश्चन है, ओके।
ये भी क्वेश्चन अगला जो दिख रहा है ये भी टॉप लेवल का है, तो इसको हम पढ़ लेते हैं। लिखा है कि एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में कितनी कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है? 9.1 कैलोरी, 4.1 कैलोरी, ऑप्शन आपको दे दी गए हैं। जो राइट आंसर हो जाएगा वो याद रखिएगा, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में जो कैलोरी की ऊर्जा होती है वो होती है 4.1 किलो कैलोरी। याद रखिएगा, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में 4.1 किलो कैलोरी पाई जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप लेवल का एग्जाम में कई बार एग्जाम में पूछा भी गया क्वेश्चन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कुपोषण के कारण होने वाला रोग, ये भी याद रखिएगा एग्जाम में आने के चांस है, क्योंकि जो बीमारियों से संबंधित है इसमें भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला मलेरिया या मुयादी बुखार, हैजा या टाइफाइड, ठीक है, टाइफाइड। और अगला क्वेश्चन है कि क्वाशियोरकर व मैरेक्समम, एंड नेक्स्ट ऑप्शन है चेचक और डायबिटीज। आप लोग समझ रहे होंगे क्या क्या किस कितनी हार्ड हार्ड बीमारियां होती हैं जिनके नाम तक लोगों को पता नहीं होती। तो कुपोषण के कारण होने वाला जो रोग होता है उसे कहते हैं क्वाशियोरकर व मैरेस्मस, ठीक है। अगला ऑप्शन है, अगला क्वेश्चन है कि ऊर्जा मापने की इकाई। ये जनरली क्वेश्चन आप सभी को मालूम होगा, लेकिन टॉप लेवल का है, ये एग्जाम में 100% देखने को मिलेगा आपको, याद रखिएगा। मीटर, लीटर, कैलोरी, तो ऊर्जा को मापने की इकाई जो होती है वो होती है कैलोरी, याद रखिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल का क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत सारे चांसेस इस क्वेश्चन के आने की, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि पुरुष की अपेक्षा स्त्री के आहार में कैलोरी की मात्रा होती है कम होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए, या बहुत अधिक होनी चाहिए, अधिक होनी चाहिए। तो इसमें से जो राइट आंसर हो जाएगा, ये भी इंपॉर्टेंट लेवल का क्वेश्चन है, पढ़ सकते हैं इसको, इंपॉर्टेंट हम कह देंगे, ठीक है। तो पुरुषों की अपेक्षा स्त्री के आहार में कैलोरी की जो मात्रा होनी चाहिए वो कम होनी चाहिए, याद रखिएगा, ज़्यादा पे मत सिलेक्ट कर दीजिएगा, कम होनी चाहिए, ना कि बराबर ना कि अधिक, ठीक है, कम होनी चाहिए, राइट आंसर इसलिए ए रखा गया है। अगला क्वेश्चन है कि संतुलित भोजन के लिए आवश्यक है प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, उपरोक्त में से सभी। तो संतुलित भोजन के लिए ये सभी आवश्यक हैं, इसलिए राइट आंसर उपरोक्त में से सभी हो जाएगा। इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि टॉप लेवल का क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, याद रखिएगा ये एग्जाम में आपके 100% ज़्यादा है चांसेस आने के, तो याद रखिएगा। एक कैलोरी में कितने किलो कैलोरी होती हैं, याद रखिएगा, एक किलो कैलोरी में कितने किलो कैलोरी होती हैं, तो वन, ठीक है, कैलोरी और पॉइंट जीरो वन कैलोरी, याद रखिएगा। और ऑप्शन है नेक्स्ट कि पॉइंट डबल जीरो वन, ठीक है, और अगला ऑप्शन है डी पॉइंट वन जीरो। तो इसमें से आप लोगों को ध्यान में रखना है कि कौन सा राइट आंसर हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप ध्यान रखिएगा, एक कैलोरी में जो कितने किलो कैलोरी होती है वो एक ही होती है, ठीक है, एक कैलोरी, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है लेकिन कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है, याद रखिएगा, सिंपल सा है लेकिन कंफ्यूज कर सकता है आप लोगों को। ऑप्शन दे दिए गए हैं इस वजह से, तो आप लोग एक कैलोरी पर क्लिक करिएगा, ठीक है, वन।
अगला क्वेश्चन है कि एक कैलोरी में कितने जूल, और इंग्लिश में दिया गया है जूल्स होती हैं। ऑप्शन आपको दे दिए गए हैं वन थाउजेंड और two hundred four two thousand four hundred और नेक्स्ट है फोर थाउजेंड वन हंड्रेड और डी है ए, आप देखिए यहाँ पर कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन ये दे दिया गया है, याद रखिएगा, ठीक है। पंद्रह का फाइव स्क्वायर या याद रखिएगा, फाइव आप लोगों को यहाँ पर दे दिए गए हैं चार ऑप्शन, तो इसमें से आप लोगों को जो सिलेक्ट करना है वो करना है। इकतालीस सौ जूल होते हैं, ठीक है, एक कैलोरी में कितने जूल होते हैं वो इकतालीस सौ होते हैं। फिलहाल इसमें से जो राइट आंसर आप लोगों को दिख रहा है वो सी है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के चांस पे, ये गलती से इन्होंने टाइप कर दिया है, ये होना ही नहीं चाहिए था यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर दूसरा ऑप्शन आप दे सकते थे जैसे कि फाइव हंड्रेड या फाइव थाउजेंड ऐसा करके, तो फिलहाल ये यहाँ पर रॉन्ग दे दिया गया है, गलती से टाइप कर दिए होंगे जो भी टाइप किए हैं, या फिर ये कैसे भी है लेकिन गलत है ये, ठीक है। क्वेश्चन राइट आंसर आपको वही मिल गया है। अब अगला क्वेश्चन है कि निम्न को पर्यावरण, ठीक है, सहित व्यक्ति और आसपास की दुनिया के मध्य संतुलन की स्थिति के रूप में परिभाषित करता है, भी क्रॉस कर दीजिए, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि भोजन एक विज्ञान है जिसमें स्वास्थ्य एवं रोग के संबंध में पोषक तत्व और उनकी, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं, क्रॉस कर दीजिए। अगला है खाद्य समूह तीन क्या बनाता है, क्रॉस कर दीजिए। अगर पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं, ये वाला इंपॉर्टेंट लेवल का है थोड़ा बहुत, लेकिन इतना इंपॉर्टेंट नहीं, पढ़ लीजिएगा फिलहाल आप लोग, ठीक है। आंसर आपको दिया गया दूध, अंडे व मांस। अगला क्वेश्चन है कि संकेतों एवं लक्षणों के समूह के आधार पर यह पहचानने की अनुमति प्रदान कर, करना है कि किन तत्वों की कमी, ए, कमी हो सकती है। लक्षण विश्लेषण, आहार विश्लेषण, जीवन शैली विश्लेषण, उपरोक्त में से सभी। इतना इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन आप लोग पढ़े हैं क्वेश्चन को तो पढ़ लीजिएगा, लक्षण विश्लेषण राइट आंसर होगा, ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगला क्वेश्चन भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं, क्रॉस कर दीजिए। अगला क्वेश्चन टॉप लेवल का है कि पादप उत्पत्ति, ठीक है, पादप उत्पत्ति का भोजन क्या है? घी है, दही है, दूध है, अनाज है। तो पादप उत्पत्ति का जो भोजन है वो है अनाज, इसलिए राइट आंसर एक सिलेक्ट करेंगे। ये क्वेश्चन देखिए, ये बड़ा क्वेश्चन है, एग्जाम में आने के चांस है, इसको पढ़ते हैं। लिखा है कि व्यक्तियों एवं परिवारों को उनकी शारीरिक, सामाजिक एवं मानव वैज्ञानिक आवश्यकताओं के रूप अनुरूप भोजन प्राप्त करने के लिए अपनी सामग्री, समय एवं धन ठीक है, संसाधनों का अधिकतम उपयोग करने में सक्षम बनाता है। मानसिक स्वास्थ्य, पोषण की स्थिति, संतुलित आहार, भोजन योजना। क्वेश्चन का राइट आंसर भोजन योजना हो जाएगा, ये पढ़ लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि शरीर शरीर से अधिक से अधिक पोषक तत्व प्राप्त करना ताकि यह यथासंभव स्वस्थ रह, रह सके और कुशलता से कार्य कर सके, ठीक है, यह है। इतना इंपॉर्टेंट नहीं, आप लोग पढ़े हैं तो पढ़ सकते हैं फिलहाल, लेकिन मेरे अनुसार इतने ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं, क्रॉस कर दीजिएगा। तो इतने क्वेश्चन मैंने टॉप लेवल के आपको बताए हैं, इसमें से आपको काफ़ी क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। और भी एक हार्ड वीडियो यानी कि टॉप लेवल वाली क्वेश्चन की वीडियो अभी इस वीडियो के बाद यानी कि करीब करीब नौ बजे के करीब आपको एक और वीडियो देखने को मिलेगी, जो कि food nutrition and hygiene से संबंधित होगी। उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, जो कि बी ए।
और बीएससी बीकॉम तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, तो वीडियो को आप लोग जरूर देखिएगा और कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव तो कमेंट में आप पूछिएगा, ठीक है।